Hello Friends, aaj ki is video mein आपको 12 volt lithium-ion battery बनाकर dikahne wala hu, जिसमें फ्रेंड्स हमने bms connect किया है जो charging और discharging को मैनेज करता है। इसका यूज़ फ्रेंड्स आप किसी भी स्ट्रीट लाइट को जलाने में कर सकते हैं और इसका यूज़ फ्रेंड्स किसी भी मोटर में आप कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा बैकअप हमको इससे मिलता है क्योंकि हमने इसमें lithium battery का यूज़ किया है। तो इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हमको lithium battery के होल्डर लेना है और इन होल्डर्स को फ्रेंड्स आपको आपस में कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है और फ्रेंड्स ये आपको दो के पेयर में बना लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको lithium battery की ज़रूरत होगी। आप ये देख सकते हैं 3.7 वोल्ट 1200 mAh का ये सेल है। ये वाली साइड पॉजिटिव है और इसकी दूसरी वाली ये प्लेन साइड नेगेटिव है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको lithium battery को लिथियम होल्डर के ऊपर रखना है। पहली दो सेल के पॉजिटिव ऊपर रखना है, दूसरी दो सेलों के नेगेटिव ऊपर रखना है और तीसरी दोनों सेलों के पॉजिटिव ऊपर रखना है और ऊपर से इस होल्डर को लगा देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको बैटरी को पहले पैरेलल में कनेक्ट करना है जिससे बैटरी का एम्पियर बढ़ सके। तो पहली दो सेलों को फ्रेंड्स हमको पैरेलल में कुछ इस प्रकार से कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स दूसरी दोनों सेलों को पैरेलल में हमको कनेक्ट करना है कुछ इस प्रकार से। इसके बाद फ्रेंड्स जो तीसरी वाली सेल है उन दोनों सेलों को भी हमको पैरेलल में कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। इन तीनों सेलों को फ्रेंड्स हमको पैरेलल में दोनों साइड से कनेक्ट करना है। आप ये देख सकते हैं हमने दोनों साइड से इनको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है। इससे फ्रेंड्स क्या होगा, बैटरी का एम्पियर बढ़ जाएगा और बैटरी ज़्यादा बैकअप देगी। इसके बाद फ्रेंड्स हमको इसका वोल्टेज बढ़ाना है तो इनके कनेक्शन हमको सीरीज़ में करना है। तो आप ये देख सकते हैं मैं किस प्रकार से इसका सीरीज़ कनेक्शन कर रहा हूँ। सेम इसी प्रकार से आपको भी इसका सीरीज़ कनेक्शन करना है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमने पहली और दूसरी वाली सेल को सीरीज़ में कनेक्ट करा है और इसके बाद फ्रेंड्स हमको दूसरी और तीसरी वाली सेल को सीरीज़ में कनेक्ट करना है, जिससे फ्रेंड्स बैटरी का वोल्टेज बढ़ जाएगा। इसमें फ्रेंड्स मैं निकल स्ट्रिप का यूज़ कर रहा हूँ, आप इसमें कॉपर का वायर भी यूज़ कर सकते हैं इसको कनेक्ट करने के लिए और सोल्डरिंग आयरन की मदद से आप इसको लगा सकते हैं। इस तरह से फ्रेंड्स हमने इसकी सोल्डरिंग कर दी है। ये फ्रेंड्स 12 वोल्ट नेगेटिव है और इसकी दूसरी वाली साइड नीचे की तरफ ये 12 वोल्ट पॉजिटिव है, जहाँ से हमको 12 वोल्ट पॉजिटिव मिलेगा। इसके बाद फ्रेंड्स हम इसमें एक bms connect करेंगे जो कि फ्रेंड्स बैटरी को चार्ज और डिस्चार्ज करने में मैनेज करेगा। यदि फ्रेंड्स आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसकी लिंक दी है, आप लिंक पर जाकर इसको ख़रीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमको इसको बैटरी के ऊपर लगाना है, तो साइड में फ्रेंड्स आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको बैटरी के ऊपर डबल साइडेड टेप लगाना है और कुछ इस प्रकार से इसके ऊपर का कवर निकालना है और इसके ऊपर आपको bms को रख देना है।
इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक ब्लैक कलर का वायर लेना है, जिसको हमको bms के जो ग्राउंड वाली पिन है, जीरो वाली पिन, उसके ऊपर लगाना है कुछ इस प्रकार से। और फ्रेंड्स इस ब्लैक वायर की दूसरी वाली साइड को हमको जो 12 वोल्ट नेगेटिव था उसके ऊपर लगाना है कुछ इस प्रकार से। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक रेड कलर का वायर लेना है, जिसको हमको bms के 4.2 वोल्ट के ऊपर कनेक्ट कर देना है कुछ इस प्रकार से। और इस रेड वाले वायर के दूसरी वाली एंड को फ्रेंड्स हमको जो दूसरी वाली सेल का पेयर है उसके नेगेटिव के ऊपर कनेक्ट करना है कुछ इस प्रकार से। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक और ब्लैक कलर का वायर लेना है, जिसको हमको bms के 8.4 वोल्ट के ऊपर कनेक्ट करना है। और इस ब्लैक वाले वायर की जो दूसरी वाली एंड है उसको हमको तीसरी वाली सेल के पेयर के नेगेटिव के ऊपर कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक और रेड कलर का वायर लेना है, जिसको हमको bms के 12.6 वोल्ट के ऊपर कनेक्ट करना है। और इसी रेड वाले वायर के दूसरे वाले एंड को हमको जो तीसरी वाली सेल का पेयर है उसके पॉजिटिव के ऊपर कनेक्ट कर देना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमको इसका bms कनेक्ट करना है। और फ्रेंड्स 12 वोल्ट आउटपुट के लिए हमको bms के नेगेटिव और पॉजिटिव पर वायरिंग करनी है। तो नेगेटिव के साथ फ्रेंड्स हम एक ब्लैक कलर का वायर कनेक्ट करेंगे और पॉजिटिव के साथ एक रेड कलर का वायर कनेक्ट कर देंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये बैटरी बन चुकी है। अब मैं आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम इसके वोल्टेज चेक कर रहे हैं। आप देख सकते हैं 12 वोल्ट हमको इससे आउटपुट मिल रहा है। अब मैं आपको इससे मोटर चला कर दिखाता हूँ। ये 775 डीसी मोटर है, हाई स्पीड मोटर है, काफ़ी अच्छी तरह से वर्क कर रही है। और इससे फ्रेंड्स आप किसी भी लाइट को और एक छोटे इन्वर्टर को भी आप इससे चला सकते हैं। फ्रेंड्स video अच्छी लगे तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।